टाइटैनिक के डूबने की ये थी फाइव सबसे बीडीडी वजह। दूरबीन से लेकर लाइफ जैकेट तक की पीडीडीडीएच गई थी कमी। टाइटैनिक एक ऐसा जहाज है जिसके सालों बाद भी लोगों को सुनना और जानना पसंद है। टाइटैनिक के दुर्घटनाग्रस्त होने के दौरान कुछ गलतियां हुईं जिन्हें नजरअंदाज किया गया। अगर ध्यान दिया गया होता तो कई लोगों की जान बच सकती थी। आपको बता दें कि टाइटैनिक सबसे बड़ा यात्री जहाज था। 10 अप्रैल 1912 को साउथम्पटन से न्यूयॉर्क के लिए अपनी पहली यात्रा के लिए रवाना हुआ था। चार दिन की यात्रा के बाद 14 अप्रैल 1912 को वह एक आइसबर्ग से टकराकर डूब गया। 15-17 लोगों की मौत हो गई और टाइटैनिक का पहला सफर ही उसका आखिरी सफर बन गया। बताया जाता है कि अगर उस वक्त जहाज में कुछ बातों पर ध्यान दिया गया होता तो कई लोगों की जान बच सकती थी। टाइटैनिक से जुड़ी रहस्यमयी और दिलचस्प बातों के बारे में। लाइफ बोट की कमी। टाइटैनिक जहाज का डिजाइन कुछ इस तरह का था कि इस पर आराम से 64 लाइफ बोट लाई जा सकती थी, लेकिन इसे अनदेखा किया गया और सिर्फ 20 लाइफ बोट ही लाई गईं। बोट को खाली छोड़ना, जल्दबाजी में लाइफ बोट को पूरा नहीं भरा गया। गिने चुने लोगों को ही इसमें बैठाकर ले जाया गया, जिस कारण कई लोग मौत का शिकार हुए। नहीं मानी चेतावनी। टाइटैनिक के दुर्घटनाग्रस्त होने से पहले आगे आइसबर्ग के होने की चेतावनी दी गई थी, लेकिन जहाज के सदस्यों से इसे नजरअंदाज कर दिया। आइसबर्ग दिखने पर ऑफिसर्स ने 30 सेकंड पहले इंजन को रिवर्स चलाने कर ऑर्डर दिया था, पर आइसबर्ग से बचने के लिए यह काफी नहीं था। अगर 30 सेकंड पहले आइसबर्ग दिख जाता, जो शायद टाइटैनिक डूबने से बच जाता। दूरबीन की कमी भी इसके दुर्घटनाग्रस्त होने का कारण है। क्रू मेंबर्स के पास दूरबीन नहीं थी। बताया जाता है कि जिस लॉकर में दूरबीन थी उसकी चाबी गुम हो गई थी, वरना दूरबीन की मदद से पहले से आइसबर्ग दिख जाता। टाइटैनिक से जुड़े तथ्य। टाइटैनिक जहाज 31 मार्च 1909 में बनना शुरू हुआ था और इसके बनने का काम 31 मई 1911 को खत्म हुआ। इसके बनने के दौरान ही दो लोगों की जान चली गई और 246 लोग घायल हो गए थे। यह जहाज इतना शक्तिशाली था कि उसकी आवाज 16 किमी तक सुनाई दे सकती थी। जहाज के डूबने की खबर सुनने के बावजूद म्यूजिशियन गाने बजाते रहे। ऐसा इसलिए ताकि मरने वाले लोग आखिरी कुछ समय खुशी के बिता सकें। कुछ ये भी थे कारण। कहते हैं कि जिस आइसबर्ग से जहाज टकराया था वह टेन हजार साल पहले ग्रीनलैंड से अलग हुआ था और टकराने के दो हफ्ते बाद वह आइसबर्ग नष्ट हो गया। उत्तर अटलांटिक सागर में जहां टाइटैनिक दुर्घटनाग्रस्त हुआ था, वहां का तापमान माइनस टू डिग्री था। इस तापमान में कोई भी व्यक्ति 15 मिनट से ज्यादा जीवित नहीं रह सकता था। टाइटैनिक जहाज 75 लाख डॉलर में बनकर तैयार हुआ था, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इस पर बनी गई फिल्म पर 209 करोड़ डॉलर खर्च हुए थे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे प्लीज मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें।